हलो दोस्तों, क्लो 3D की दूसरी क्लास में आप सभी का स्वाधत है आज हम फोल्ड एंगल का अपना पार्ट 2 करने वाले हैं तो चलिए स्क्वेर तो आप सभी को बनाना आ ही गया है तो आज मैंने पहले से ही आपके लिए स्क्वेर बना के रखा हुआ है हम अपना एड़िट टूल सेलेक्ट कर लेते हैं कीबोर्ड पे जाइड दबाते हुए और सेम इसकी भी इंटर्नल लाइन बना लेते हैं जैसे हमने लास्ट टाइम बनाई थी वही चार इंटर्नल लाइन बना लेते हैं हम उसके बाद जब आप अपने टूटी पैनल को थोड़ा सा बड़ा करेंगे तो आपको कुछ और वी ऑप्शन दिखेंगे जो आपको काफी हेल्फ करने वाले हैं आपके काम को असान करने वाले हैं आपको जरूर लगएगा कि मैंने आपको ये पहले ही क्यों नहीं बता दिये थे मैंने आपको वो सब क्यों सिखाया था पर वो सीखना भी जरूरी है क्योंकि कई बार हमें मैनुली भी काम करना पड़ता है तो अब हम थोड़ा सा शॉटकट देखते हैं किसी भी काम को करने के लिए ये जो ऑप्षण होगा आपको मल्टिपल काम करने में मदद करेगा कई बार होता है हमें एक ही चीच बार-बार रिपीट करनी होती है जैसे अगर आप बॉक्स प्लीट सकर्ट बनाएं या नाइफ प्लीट सकर्ट बनाएं या accordion pleat बनाए, कोई सीरी pleat बनाए तो आपको एक ही चीज बार-बार दोहरानी पड़ेगी, वो चीज avoid करने के लिए हमारे पास ये option है, तो अपने 2D पैनल में देखिएगा, ये वाला option आपको मिलेगा, pleats fold, जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूंगी, मेरे जो mouse है, मेरा cursor है, उस drawing आगई है, जो हमने select किया है उस tool की, अपने 2D पैनल पर click कीजिए, और फिर उस पर double click कीजिए, double click करने के साथ ही pleats fold को option आजाएगा, तो आप देख सकते हैं, कि इसमें कई सारे option दिये गए हैं, हम इसको side कर लेते हैं, knife pleat, box pleat, accordion pleat, हम इसमें कई सारी चीजे देख सकते हैं, हमें दी हुई है, internal line कितनी है, जब हम किसी requirement को fold करते हैं, तो उसमें line कितनी हम दिखाना चाहरे हैं, वो ये depict करता है, अगर मैं इसको 3 कर दूंगी, तो देखिए क्या होगा, आपने अगर ध्यान दिया होगा, तो मेरे यहां की जो line हैं, इनके color बदल चुके हैं, मैं आपको दुबारे से करके दिखाती हूँ, फिलाल ये red, blue और magenta में है, मैं जैसे ही इसको 2 कर दूंगी, तो अब ये फिर से red और blue में हो गए है, तो दो line के according, दो color और 3 line हो के according, 3 color, हम इसमें angle भी decide कर सकते हैं, वो सारी चीजे हमारी उसी तरीके से हो गई, बस इन चीजों को आपको जैसे जैसे समझेंगे, वैसे वैसे आप इसमें add कर सकते हैं, हमें इस तरीके से चाहिए, इसमें एक combination बना हुआ है, कि आपको 0 to 360 वाला angle चाहिए, 150 to 10 वाला चाहिए, आप कोई भी अपना angle आपकी नीड के according decide कर सकते हैं, यहाँ पे already दिया हो गया है, कि outside fold, जो हमारी red line दी गई है, वो हमारी बहार आने वाली है, और जो green line है, वो हमारी अंदर चली जाएंगी, जैसे ही हम इसको 3 कर देंगे, तो इस पे कोई फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि वो केवल और केवल, वो हमारी वो line डेपिक्ट कर रहा है, जो वापस उपर आने वाली है, उसका उससे कोई लिना देना नहीं है, हम इसको 2 कर देते हैं वापस, यह knife pleat है, आप direction reverse ही कर सकते हैं, वैसे कोई फरक नहीं पड़ता, पर अगर आपका garment कुछ specific बना हुआ है, तो आप reverse का भी option इसमें use कर सकते हैं, हम फिलाल off कर देते हैं, और okay दवाते हैं, अभी फिलाल कोई फरक नहीं पड़ा है, क्योंकि इसकी simulation off है, हम simulation on करके देखते हैं कि क्या होगा, हम इसको पहले strengthen कर लेते हैं, यह solidify तो है ही, strengthen करने की पहचान मैंने आपको बता है ती कि वो फैबरिक जो हमारा होता है, औरेंज हो जाता है, अब हम simulation on करते हैं, यह देखिए, यह किस तरीके से हमारी जो knife pleat होती है, उसमें फोर्ड हो गया है, अगर मैं यही चीज, मैं इसको वापिस करती हूँ, control Z, अगर मैं फिर से वो pleat वाला option on करती हूँ, और वही सेम जो हमारे steps हैं, वो दोराती हूँ, अगर मैं इसको तीन कर दूंगी है, तो देखिए क्या होगा, तीन करने पे जो हमारी यह वाली line है, जो तीसरे कलर्टी है, knife pleat में उस पे कोई फरत नहीं पड़ेगा, यह देखिए, मैं यह select tool से दिखाती हूँ, जो यह वाली line है, हमारी फोल्ड ही नहीं हुई है, उसने छोड़ दी है, अब यह इस तरीके से हमारा जोड सकता है, मैं इसको लटा देती हूँ, जो हमारी skirt के रिए है, आप या तो line है उस तरीके से side कर सकते हैं, कि आपकी skirt अपने आप ही knife pleat में रही है, या हम इस तरीके से भी कर सकते हैं, कि हम तीन का option select कर लें, तो वो हो जाएगा, जो हमारी line है, वो यही depict करती है, हम जितनी ज्यादा line है, कि हाँ internal line add करेंगे, उतने ज्यादा उसमें folds आएंगे, अब हम इसको वापिस कर लेते हैं, यह अपनी position में वापिस आ गया है, हम अब अपनी internal lines को थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं, जिससे हमें और अच्छे से समझ आए, edit tool select कीजिए, सारी line को select कीजिए, और delete को option दवा दीजिए, हम फिर से अपनी line को लेते हैं, राइट click और अब की बार हम इनको 10 करते हैं, यह देखिए, अब हम दूसरा option try करके देखते हैं, same, एक बार left click कीजिए, फिर left click दोबार कीजिए, अब हम देखते हैं box pleat में क्या होता है, box pleat में जब हम इसको internal lines as per pleat, per pleat जो हमारी line है, knife pleat में वो केवल 2 line considered करके चलता है, तीन line हम देते हैं तो लाइन हो skip पर देता है, अगर हम इसमें 2 line रखेंगे तो देखिए क्या होगा, यह कुछ इस तरीके से fold हो गया है, यह देखिए, यह बहुत ही बारीक है पर इसने box pleat बना दी है यहाँ पर, यह दो pleat के according सही नहीं है, इस वज़ा से यह इस तरीके से बहुत ही shrink हो गया है, अगर हम वापिस इसको select करते हैं अपनी pleat tool को, इसका जो नाम है वो है pleat folds, हम pleat tool बोल रहे हैं, अब हम इसको 3 कर देते हैं, जैसे ही हम 3 करेंगे तो देखिए, अब हमारी pleat बड़ी हो गई है और बिल्कुल perfect लग रही है, दो pleat का आप रख सकते हैं पर दो pleat में वो उस हिसाब से आपकी line होनी चाहिए, जो दो pleat में fold कर सके, अगर वो line ये दो pleat के according नहीं होंगी तो फोल्ड आपके सही से नहीं आएंगे, हम आपको वापस करके दिखाते हैं, दूसे लग किया, box pleat 2, हम इसके angle को change करके देखते हैं साथ साथ क्या होगा, यह देखिए, यह हमारी किस तरीके की shape आई है, मैं आपको एक एक line से लट करके दिखाते हूं कौन सी line किस तरफ fold होई है, जो हमारी इस तरीके की blue line हैं, वो हमारी बहार की तरफ आई हैं, यह देखिए, जो भी हमारी बहार की तरफ line हैं, आप इसको box plate भी कह सकते हैं, inverted box plate भी कह सकते हैं, जो आपको कहना हो, क्योंकि हम अगर उस तरफ से use करेंगे तो वो box plate हो जाएगी, उस तरफ से use करेंगे तो inverted plate हो जाएगी, अब हमने इसको घुमा लिया हैं, और जो यह हमारी लाइने हैं, वो सारी इस तरफ हैं, मैं आपको उपर से करके दिखाती हूं, यह देखें, ब्लू वाली लाइन हमारी उस तरफ हैं, मैं जैसे ही इसको चेंज करूंगी, box plate, 3, यह देखें, मैंने अपनी simulation आफ कर दी हैं, आपको दिखाने के लिए, अपना edit tool यूज कीजिए, अब जो हमारी यह red वाली line हैं, सारी इस तरफ हैं, यह वाली line जो है हमारी, जो हमारी last time भी हमारी use नहीं हो रही थी, वह अब इसमें हमारी center line हो गई है, यह देखेंजिए, यह highlight हो रही है, इस line पे जो हमारा है, एंगल खोई भी set नहीं होता है, जो इस color की होती है हमारी line और जो हमारी alternative lines होती है उनके लिए एक color color set होता है हमारी आज की वीडियो को छोटा रखने के लिए मैंने decide किया है कि हम fold के जो swing है उसके बारे में हम बाद में सीखेंगे तो हम फिलाल fold के बारे में सीख चुके हैं कि हम किस किस तरीके से fold कर सकते हैं हम अगली class में जानेंगे कि हम इसको कैसे सिल सकते हैं हमें किस तरीके से step by step follow करना चाहिए कि हम garment सिल सकेंगे तो तब तक के लिए आप सब से अलविदा इस चैनल को subscribe करना में भूलिएगा कोई भी परिशानी हो तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में contact कर सकते हैं मैं आपको जवाब ज़ूद मेंगी तब तक के लिए बाए बाए